Hello friends, welcome back to E education channel. So friends, आज का जो रिक्रूटमेंट है ये जूनियर एनालिस्ट के लिए है, जिसमें कि फूड इंडस्ट्री से रिलेटेड या फार्मेसी से रिलेटेड कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो ये बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, अच्छी खासी सैलरी है गाइस। चलिए डिस्कस करते हैं क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या you know selection process है एंड इसमें कितनी वैकेंसी है। ओके, सो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि रेगुलर अपडेट आपको मिलता रहे। सो, यहाँ पर देखेंगे फर्स्ट वन हम डिस्कस करते हैं जो फूड से रिलेटेड है, जूनियर एनालिस्ट फूड और डिपार्टमेंट के लिए, जिसमें कि सैलरी पैकेज जो रहेगा पैंतीस हज़ार चार सौ, ये बेसिक सैलरी स्टार्टिंग में मिलेगा, प्लस अदर अलाउंसेस। पैंतीस हज़ार चार सौ का बारह percent P F, gratuity, H R A, T A, D A, lots of others thing, around fifty plus जो है पर मंथ आपको स्टार्टिंग में मिलेगा एंड then फिर ये मैक्सिमम सैलरी इस ग्रेड पे पे मिलेगी। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो चार सौ सत्रह सिर्फ फूड एनालिस्ट के लिए, फार्मेसी के लिए अलग है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर जनरल के लिए एक सौ अड़सठ वैकेंसी है, सत्तासी वैकेंसी अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए सात, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए एक सौ चौदह, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए इकतालीस। तो ये नंबर ऑफ वैकेंसी और उसका बाइफर्केशन है। अब फार्मासिस्ट के लिए देख लेते हैं, तो फार्मेसी में यहाँ पर देखेंगे सेम सैलरी पैकेज है, तीन सौ इकसठ वैकेंसी है, जनरल के लिए एक सौ छियालीस, पचहत्तर अनुसूचित जाति के लिए, सात अनुसूचित जनजाति के लिए, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए सत्तानवे और छत्तीस वैकेंसी जो है आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए है। तो ये नंबर ऑफ वैकेंसी आपको यहाँ पर दिख रहा है। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें गाइस, तो इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर आप देखेंगे इसमें ग्रेजुएट कैंडिडेट चाहिए, राइट। सो ग्रेजुएट कैंडिडेट में किस किस you know stream से होना चाहिए, फार्मेसी से अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो अब दूसरा जो है खाद्य वाला, तो इसमें जो है ग्रेजुएशन में कौन कौन सा स्ट्रीम इसमें चाहिए, ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। ओके, सो अगर आप you know chemistry से या जैव विज्ञान से, you know botany zoology and सूक्ष्म विज्ञान से, डेयरी you know dairy से या खाद्य प्रौद्योगिकी से, खाद्य और पोषण, इन सभी में से किसी एक में अगर आपने एमएससी किया है, यहाँ स्नातकोत्तर दिया हुआ है, आ, तो एमएससी किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो इसमें जो है यहाँ पर देखेंगे एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है सिलेक्शन प्रोसेस का, जो उत्तर प्रदेश में जो है एक एग्जाम हुआ था प्रिलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट पेट 2023, तो इसको जिसने क्वालिफाई किया है इसमें जो स्कोर कार्ड है उसके बेसिस पर आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। सपोज कि यहाँ पर हज़ार वैकेंसी है तो पंद्रह गुना ज़्यादा कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा रिटन एग्जामिनेशन के लिए। तो that means वहाँ पर you know लाइक जो स्कोर कार्ड रहेगा तो उसमें पंद्रह हज़ार बच्चों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा रिटन एग्जामिनेशन के लिए। एंड then फिर आपका you know written examination में जो हाईएस्ट स्कोरर रहेगा उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड then फिर अपॉइंटमेंट होगा। तो 21 से 40 एज दिया गया है, पच्चीस रुपये एप्लीकेशन फ़ी है, ओके। और यहाँ पर 15 अप्रैल से लेके आप 15 मई तक फॉर्म फिल कर सकते हैं, 22 मई तक जो है आप फी पे कर सकते हैं। तो ये बेसिक जो है अभी अपडेट आया हुआ है, तो आपको अप्लाई करने के लिए अभी बहुत टाइम है और you know अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। कोई भी you know assistant चाहिए तो डेफिनेटली मैं आपको हेल्प आउट करूंगा। So good luck for your preparation and for your exam. मिलते हैं नए अपडेट के साथ। Thank you.